हाय दोस्तों, मैं Murari Kumar study zero to high level में आपका स्वागत करता हूं। मेरे दोस्तों, आज हम लोग व्याकरण के बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक वर्ण चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं। इसके अंतर्गत हम लोग वर्ण की उत्पत्ति, वर्ण के अध्ययन, वर्ण की परिभाषा, वर्ण के भेद एवं प्रकार तथा विभिन्न वर्णों के उच्चारण स्थान आदि के अध्ययन करेंगे। मेरे दोस्तों, आप जैसे जानते हैं ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में यहाँ से प्रश्न बनते हैं। अतः इस बार आप लोग के बिहार पुलिस आपकी मुट्ठी में होंगे। बस सिर्फ एक बार आप देखिए, आप उम्मीद ही नहीं, हम आशा करते हैं कि ज़रूर यह आपके लिए वीडियो बहुत ही अच्छा और उत्तम साबित होगा। चलिए, हम समय को रिपीट करते हुए ना दोहराते हुए आपको सीधे आते आते अपने काम पॉइंट बिंदु पर। चलिए, वर्ण की उत्पत्ति सबसे पहले हम लोग जानते हैं वर्ण की उत्पत्ति कैसे हुई है। तो वर्ण की उत्पत्ति के इतिहास में ऐसा मान्यता है कि पाणिनि पाणिनि जो संस्कृत व्याकरण के महान ज्ञाता माने जाते हैं, पिता कहे जाते हैं, इन्होंने अपनी भक्ति के बल पर, अपने तपस्या के बल पर भगवान शंकर शिव को प्रसन्न किए और प्रसन्न होने के उपरांत भगवान शंकर ने अपने डमरू वादन किया। डमरू को वादन के परिणाम स्वरूप पाणिनि ने उनको एक वर्ण की उत्पत्ति कर दी। कहा जाता है भगवान शंकर ने अपने डमरू वादन को दो खंडों में विभाग किया है, पहले नौ खंड फिर पांच खंड, अर्थात नौ पाँच चौदह खंड। इस प्रकार चौदह खंडों से भगवान शंकर ने स्वर्ण की उत्पत्ति की, वर्णों की उत्पत्ति की और जिसे हम शिव सूत्र, शिव, जिसे हम शिव, शिव सूत्र या शिव महेश्वर सूत्र के नाम से जाने जाते हैं, ठीक है ना। तो ये वर्ण की उत्पत्ति का कुछ विषय है, ठीक है। हम आते हैं वर्ण के अध्ययन। वर्ण के अध्ययन आप जैसे जानते हैं, वर्ण के अध्ययन को अर्थोग्राफ कहते हैं। क्या कहते हैं? अर्थोग्राफ। ये एग्जाम में पूछे जाते हैं कि वर्ण के अध्ययन को क्या कहते हैं, तो अर्थोग्राफ कहते हैं, ठीक है। आगे और शब्द के अध्ययन को इटमोलॉजी कहते हैं, ठीक है ना। तो चलिए आगे हम आते हैं वर्ण के परिभाषा। फिर हम वर्ण की परिभाषा पढ़ते हैं। वर्ण की परिभाषा आप जैसे जानते हैं, वर्ण की परिभाषा वर्ण उस मूल ध्वनि को कहते हैं जिसको खंडन या टुकड़ा नहीं किया जा सकता, वर्ण कहलाते हैं, ठीक है। उदाहरण स्वरूप जैसे अ, आ, हर्ष ई, दीर्घ ई, औ, क हलंत, ख हलंत, च हलंत इत्यादि। अब हम कुछ शब्द या ध्वनियाँ लेते हैं और उसमें से निहित मूल ध्वनि वर्ण के समझाने का प्रयास करते हैं। जैसे एक हम शब्द लेते हैं खा लो, ठीक। अब इसका हम खंडन करते हैं। इन वाक्यों में हम देखते हैं खा प्लस आ, खा, इसमें दो मूल ध्वनियाँ वर्ण है। पहला में खा हलंत फिर जोर आ, दूसरा है लो, लो को जब खंडन करते तो लो हलंत जोर अ, इसमें भी दो मूल ध्वनियाँ हैं। अर्थात स्पष्ट हो जाता है कि अब इनसे छोटा ध्वनि नहीं किया जा सकता, अब इसे टुकड़ा या विभाजित नहीं किया जा सकता है। इससे स्पष्ट हो जाता है कि मूल ध्वनि जो है अर्थात भाषा की सबसे छोटी इकाई है वर्ण, और वर्ण उस मूल ध्वनि को कहते हैं जिसको खंडन या टुकड़ा नहीं किया जा सकता। उम्मीद समझ गए वर्ण क्या है। तो वर्ण हमने जाना। अब हम पढ़ते हैं वर्ण के व्यवस्थाकरण, अर्थात वर्ण को जो भेद हैं वो दो आधार पर किए गए। वर्ण के कितने भेद होते हैं? दो। पहला स्वर्ण वर्ण, दूसरा व्यंजन वर्ण। ठीक है, पहला स्वर्ण वर्ण किसे कहते हैं? स्वर्ण वर्ण वर्ण स्वर्ण वर्ण उस उस वर्ण को कहते हैं जिस वर्ण के उच्चारण में किसी अन्य वर्णों की सहायता नहीं लेनी पड़ती है, अर्थात यह स्वतः बोले जाते हैं, ये हमारे स्वर्ण वर्ण कहलाते हैं। स्वर्ण वर्णों की संख्या कुल रूप, मूल रूप से कुल ग्यारह होते हैं। कितने होते हैं? ग्यारह। ठीक है ना। अब इन स्वर्ण वर्णों को भी कभी कभी एग्जाम में पूछ जाती है मूल स्वर्ण की संख्या कितनी है, तो जान लीजिए मूल स्वर्ण की संख्या चार होती है। वो है आपका अंडरलाइन अ, फिर हर्ष ई, आ नहीं लेंगे, फिर हर्ष ई लीजिए, उसके बाद दीर्घ नहीं लेंगे, हर्ष उ लेंगे, फिर हर्ष उ के बाद री लेंगे, चार पूरा। ये हमारे चार मूल स्वर्ण वर्ण के नाम से जाने जाते हैं। ठीक है, और बाकी जो शेष बचे हैं इसको हम सात, सात चार ग्यारह, सात जो है वो हमारे दीर्घ स्वर्ण वर्ण है। ठीक है, इस तरह से टोटल सात चार ग्यारह हमारे स्वर्ण वर्ण होते हैं। ठीक है ना। इसके बाद अनुस्वर और विसर्ग, इस पर आते हैं। अनुस्वर विसर्ग क्या होते हैं? अनुस्वर और विसर्ग को हम अयोगवाह वर्ण कहते हैं। कौन सा वर्ण कहते हैं? अयोगवाह वर्ण कहते हैं। क्यों? क्योंकि व्याकरणों, व्याकरणियों का ऐसा मानना है कि ये ना तो पूर्ण स्वर्ण है और ना ये पूर्ण व्यंजन है, इसलिए इसे अयोगवाह वर्ण के नाम से जाने जाते हैं। एग्जाम में पूछे जाते हैं कि अयोगवाह वर्ण की संख्या कितनी है? दो। कौन कौन सा? अनुस्वर और विसर्ग। चलिए आपने जाना। अब फिर आते हैं आगे व्यंजन वर्ण की। ये हमारा स्वर्ण वर्ण क्लियर हो गया। अब व्यंजन वर्ण, व्यंजन वर्ण किसे कहते हैं? व्यंजन वर्ण उस उस वर्ण को कहते हैं जिसके उच्चारण में किसी अन्य स्वर्ण, किसी अन्य स्वर्ण वर्ण की सहायता लेनी पड़े, अर्थात व्यंजन नाम से स्पष्ट हो रहा है ना, जिसमें दो वर्णों का मेल हो, है ना, तब वह स्वर्ण वर्ण कहलाएगा। उदाहरण लेते हैं, जैसे क, ख, ग, च, ट आदि, ये सब हमारे क्या है। उदाहरण स्वरूप आप ले सकते हैं प्रत्येक स्पर्श, इसको हम कह सकते हैं स्वर्ण वर्ण में कि सभी कवर्ग, चवर्ग, टवर्ग, पवर्ग समूह आ जाएंगे। इसके अतिरिक्त, इसके अतिरिक्त आपको अंतर्स्थ वर्ण में योरोबो, ठीक है, उष्मा वर्ण में तालम सो, मूर्धन सो, और दंत स्व, ये चार, ये आपका सभी हो गए व्यंजन वर्ण। इस व्यंजन वर्ण में अभी हमने जस्ट बताया पांच गो, कौन, पहला कवर्ग, कवर्ग अंडरलाइन, फिर चवर्ग, टवर्ग, तवर्ग, पवर्ग। इन पांचों को हम स्पर्श वर्ण या वर्गीय, वर्गीय वर्ण के नाम से जानते हैं। और इसका जो नामांकन होता है, नामांकन इनके प्रथम वर्ण से किया जाता है, ठीक है ना। जैसे क है, क वर्ग से कवर्ग की ग्रुप कहेंगे, च है तो चवर्ग वर्ग कहेंगे, ट है तो टवर्ग वर्ग कहेंगे, तो है तो तवर्ग वर्ग कहेंगे और प है तो पवर्ग कहेंगे। इस तरह से हमारा पाँच पाँच का ग्रुप है, पच्चीस पच्चीस, ये हमारी स्पर्श वर्ण की संख्या हो गई है, ठीक है। आगे आते हैं अंतस्थ वर्ण। अंतस्थ वर्ण क्या होता है? अंतस्थ वर्ण की संख्या भी चार है। कितने हैं? चार। अंतस्थ वर्ण में आता है य, र, ल, व, ये हमारे चार हैं अंतस्थ वर्ण, ठीक है। अंतस्थ वर्ण क्यों कहते हैं? अंतस्थ वर्ण इसलिए कहा जाता है कि इन वर्णों का जो उच्चारण होता है अंदर की नाद से होता है, अंदर से य र, इसमें हमारे वायु प्राण जो होते हैं अंदर से निकालना पड़ता है, इसलिए अंतस्थ नाम इसका रखा गया। आगे आते हैं अंतस्थ वर्ण के बाद आते हैं उष्मा वर्ण। उष्मा वर्ण की भी संख्या चार है, वो आपके हैं तालम स, मूर्धन स, दंत स और ह, है ना। उष्मा वर्ण, उष्मा वर्ण भाई इसके क्यों नाम पड़ा? नाम पड़ा इसको जाना जरूरी है ना। उष्मा वर्ण, उष्मा वर्ण इस वर्ण का नाम इसलिए रखा गया क्योंकि इस चार वर्ण के उच्चारण में बोलने के क्रम में गर्म वायु, उष्ण वायु का प्रादुर्भाव होता है, जन्म होता है, अंदर से है ना गर्म ध्वनि निकलती है, इसलिए इसका नाम रखा गया उष्णा वर्ण, उष्म, उष्णा वर्ण, ठीक है ना, उष्मा व्यंजन वर्ण। ओके, आगे आते हैं संयुक्त। संयुक्त व्यंजन क्या होता है? आप जैसे जानते हैं परंपरागत से अक्षरों, ज्ञों और स्वरों को हिन्दी वर्णमाला में स्थान दिया गया है, लेकिन ये मूल व्यंजन नहीं होते हैं। इनकी रचना जो है वो दो व्यंजनों के मेल से हुई है, होती है, इसलिए इन्हें संयुक्त व्यंजन या संयुक्ताक्षर के नाम से जाने जाते हैं, ठीक है। वो ये चार वर्ण हैं जो इस प्रकार के, जैसे पहले अक्षों, अक्षों का निर्माण जो होता है क, हलंत, मूर्धन स्व बराबर अक्षों। फिर अक्षों के बाद तर, त हलंत र बराबर तर। फिर ज्ञ, ज्ञ बराबर ज जोड़ यो बराबर ज्ञ। फिर श्रो, तालम स्व हलंत र बराबर श्रो। इस तरह से हमारे व्यंजन वर्ण के निर्माण होते हैं। ये हमारे संयुक्त व्यंजन वर्ण होते हैं, ठीक है। चलिए, आपने संयुक्त व्यंजन से अवगत हो गए, उष्मा वर्ण हो गए हैं, संयुक्त व्यंजन से हो गए हैं। अब आते हैं हिंदी के कुछ अपने व्यंजन हैं। हिंदी के जो अपने व्यंजन हैं वो ड और ड, ये दो हिंदी के अपने व्यंजन होते हैं, ठीक है। हिंदी के अपने व्यंजन दो हैं, ओके, ये हिंदी के मूल अपने व्यंजन है ड और ड। चलिए अब हम आगे चलते हैं। इस तरह से आप देखिए तो वर्णों की कुल संख्या हमारी हो जाती है ग्यारह स्वर्ण वर्ण थे, दो अयोगवाह वर्ण थे, पच्चीस स्पर्श वर्ण थे और फिर चार अंतर्शी वर्ण, चार उष्मा वर्ण, चार संयुक्त वर्ण और दो हिंदी के अपने व्यंजन वर्ण। इस तरह से हिंद कुल हिन्दी वर्णमाला में वर्णों की संख्या बावन हो गए। ठीक है, चलिए हमने वर्ण के देखा, अब आते हैं वर्ण के भेद के बारे में। अच्छा, और हाँ एक बात आपको बता दें, अगर आपसे पूछा जाता है कि स्वर्ण वर्ण की संख्या कितनी है तो स्वर्ण वर्ण की संख्या ग्यारह और व्यंजन वर्ण की संख्या तैंतीस और स्पर्श वर्ण की संख्या पूछता है तो पच्चीस। इस तरह से आपको ये एग्जाम में कभी पूछ दिया जाता है, इसको ध्यान रखना है। ठीक है, और मूल वर्ण पूछें, मूल स्वर्ण कितने हैं तो मूल स्वर्ण चार होते हैं। ठीक है, चलिए अब हम आगे आते हैं। स्वर्ण वर्ण की उच्चारण में लगने वाले समय के आधार पर वर्ण के भेद। स्वर्ण वर्ण, स्वर्ण वर्ण, स्वर्ण वर्ण में उच्चारण लगने वाले समय के आधार पर समय वर्ण के तीन भेद में बांटा गया। जितने भी स्वर्ण वर्ण हैं उनके उच्चारण में जो लगने वाले समय होते हैं उसके आधार पर कितने भाग बांटे गए, तीन भाग में बांटे गए। ठीक है, वो पहला है ह्रस्व स्वर्ण, दूसरा दीर्घ स्वर्ण और तीसरा प्लुत स्वर्ण। चलिए अब हम समझते हैं ये जो हमारे थे ये क्या था, ये हमारे वर्ण में उच्चारण में लगने वाले समय के आधार पर था। और इसके बाद हम जानेंगे जाति के आधार पर, ठीक है ना, वो भी होते हैं दो, स्वजाति और विजाति। उसके बाद हम चर्चा करते हैं, पहले इस पर चर्चा करते हैं। ह्रस्व स्वर्ण क्या होता है, चलिए ह्रस्व स्वर्ण, ह्रस्व स्वर्ण उस स्वर्ण को कहते हैं जिसके उच्चारण में एक मात्रा का समय लगता है, एक मात्रा का समय लगता है, इसे हम एक मात्रिक के स्वर्ण के नाम से भी जाने जाते हैं। ठीक है, उदाहरण के रूप में जैसे अ, ह्रस्व ई, ह्रस्व उ और ई, ये हमारे चार हैं एक मात्रिक स्वर्ण, या इस वर्ण के उच्चारण में एक मात्रा का समय लगता है। ठीक है, ये हमारे ह्रस्व स्वर्ण कहलाते हैं जिसका उच्चारण छोटा हो। इसके दूसरा अब आते हैं दीर्घ स्वर्ण। दीर्घ स्वर्ण क्या होता है? दीर्घ स्वर्ण जिन स्वर्णों के उच्चारण में ह्रस्व के तुलना में दुगुना समय लगता है, है ना, दुगुना समय, इसलिए हमें इसे द्विमात्रिक स्वर्ण के भी नाम से जाने जाते हैं। ठीक है, ये हमारे इसके दूसरा हो जाएंगे, जैसे में आप आ, दीर्घ ई, दुर्गा उ, ए, ऐ, औ, औ, ये सारे हमारे द्विमात्री हैं और इनकी संख्या सात हो जाते हैं। चार थे हमारे ह्रस्व स्वर्ण और सात हमारे दीर्घ स्वर्ण, इस तरह से कुल ग्यारह हो जाते हैं। ठीक है, एक और आते हैं प्लुत स्वर्ण। तीसरा क्या है, प्लुत स्वर्ण, इसके बारे में चलते हैं। प्लुत स्वर्ण, प्लुत स्वर्ण जिन स्वर्ण जिन वर्णों के उच्चारण में तीन मात्रा अर्थात इन तीनों के तिगुना समय लगता है उच्चारण करने में, ये हमारे तीन मात्री या प्लुत स्वर्ण के नाम से जाने जाते हैं।
इन वर्णों का उच्चारण प्रयोग मुख्यतः लंबा आलाप या किसी को पुकारने में, किसी को संबोधन में आदि में किया जाता है। विशेष रूप से इसके सांस्कृतिक मंत्रोच्चारण में देखने को मिलता है। उदाहरण में जैसे ओम, हे राम या लंबा आलाप में इनका प्रयोग किया जाता है। ये हमारे हैं कौन सा वर्ण? पुलिस वर्ण। इसकी पहचान आप देख सकते हैं हिंदी के तीन की तरह इसका रहता है। चलिए ये हमारा पुलिस वर्ण अब हो गया। अब हम आते हैं इस तरह से हमने देखा वर्ण का जो विभाजन हुआ था, स्वर्ण वर्ण के में जो चार थे वो थे हमारे मूल स्वर्ण, ठीक है, जिसको एक मात्रिक थे। फिर हमने देखा सात था जिसको हम द्विमात्रिक, जिसको हम द्विमात्रिक स्वर्ण या दीर्घ स्वर्ण के नाम जानता था, और एक था पुलिस स्वर्ण जो कि हिंदी के तीन की तरह इसका होता है या उसका संस्कृत में विशेष रूप से प्रयोग किया जाता है, लंबा आलाप या प्रयोग किसी को पुकारने में, ठीक है। इस तरह से हमारा कुल वर्णों की संख्या स्वर्ण में हो जाते हैं तेरह, ठीक है। ध्यान रखना है कि इसमें अयोगवाह और विसर्ग को हमने नहीं लिया है, क्योंकि अनुस्वार विसर्ग जो है वो अयोगवाह वर्ण में आते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, फिर हम लोग आते हैं। अच्छा, अयोगवाह वर्ण तो हमने चर्चा आपको कर दी है। अयोगवाह वर्ण वैसे वर्ण को कहते हैं जो ना स्वर्ण हो और ना ही व्यंजन हो, अर्थात ये स्वर्ण और व्यंजन के बीच की ध्वनि होती है, इसलिए इसे अयोगवाह वर्ण के नाम से जाने जाते हैं। और अयोगवाह वर्ण की संख्या कितनी है? दो है, अनुस्वार तथा विसर्ग, ये हमारे अयोगवाह वर्ण होते हैं। चलिए फिर हम आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन पूछे जाते हैं, स्वर्ण की मात्राएं क्या होती है? तो स्वर्ण की मात्रा आपको बता दें, स्वर्ण, स्वर्ण, स्वर्ण जब स्वर्ण वर्ण की जब मात्रा किसी व्यंजन पर पड़ता है तो उसे हम मात्रा कहते हैं। इसे बदल अर्थात हम कर सकते हैं। और हाँ, एक बात आपको ये जानना है, आप जानते हैं कि ग्यारह स्वर्ण वर्ण है, उस ग्यारह स्वर्ण वर्ण में एकमात्र अ ऐसा स्वर्ण है जिसका कोई अपना मात्रा नहीं होता है, बाकी शेष दस के अपना मात्रा होता है। जैसे क्या का का वर्ण होता है, मात्रा आकार होता है ना, फिर हर्षई के लिए मात्रा इस लेते हैं इधर से, है ना, फिर दीर्घई की मात्रा लेते हैं इधर से, ठीक है, छोटे छोटे इस तरह से हमारे ये सभी वर्ण का अपना अपना एक मात्रा होता है। इसी को हम अर्थात इसका परिभाषा रूप में कह सकते हैं कि सभी स्वर्ण, सभी स्वर्ण जब किसी व्यंजन के साथ, सभी स्वर्ण के संकेत जब किसी व्यंजन के साथ लगाकर लिखा जाता है तो इसे हम, इसे हम का ककारा कहते हैं, ककारा, जिसको हम ककारा या बारह खरी कहते हैं, ठीक है। जैसे कि आप देख सकते हैं उदाहरण में, आ का स्वर्ण मात्रा का स्वर्ण का कोई नहीं था, आकार का ये एक ऐसा डंडा होता है, देख लें, ठीक है। और फिर आगे आते हैं, हर्षई की मात्रा इस तरह से होता है इधर से, ठीक है। फिर आते हैं दीर्घ की मात्रा इस साइड से होता है, ठीक है। फिर हर्षव की मात्रा इस तरह से होता है, फिर दुर्गव की मात्रा इस तरह से होता है। ये सारे क्या है, स्वर्ण है और इसकी अपनी अपनी एक मात्रा है, ठीक है। उदाहरण के रूप में शब्द भी बना दिए गए हैं, आप देख सकते हैं इनका प्रयोग कैसे होगा। चलिए ये सब कुछ है वर्ण। और आपने फिर आते हैं री, री का भी देखिए मात्रा इस तरह के होते हैं, ये हमारे देखते हैं शब्द के नीचे में लगाए जाते हैं। फिर है ए, इसकी मात्रा आप जानते हैं ऊपर लगाते हैं, इसका मात्रा इस तरह से होता है। फिर क्या है आई, इसकी मात्रा डबल हो जाता है जो कि इस तरह से ऊपर में डबल मात्रा। फिर आओ, आओ की मात्रा हो जाता है इस तरह से। फिर आओ, देखिए ये हमने बोला इसका अल्प उच्चारण था, ये दीर्घ उच्चारण है, ये औ था, ये औ है, इसका लंबा उच्चारण, ठीक है। इस तरह से शब्द कोमल और इसका शब्द बनेगा औरत, ठीक है, आपने देख लिया। चलिए अब हम आते हैं, हमारा प्रश्न है अनुस्वर तथा अनुनासिक में क्या अंतर होता है, ठीक है। तो अनुस्वर, अनुस्वर क्या होता है, जब वर्ण का उच्चारण केवल नासिका से हो अर्थात नाक से हो तो उसे हम अनु अनुस्वर, तब उसे हम क्या कहेंगे, अनुस्वर वर्ण कहेंगे, है ना। उदाहरण के लेंगे, जैसे में देखिए हिंदी में अंक तथा प्रत्येक वर्ग का पहला वर्ण यानी कि कवर्ग, चवर्ग, टवर्ग, तवर्ग तथा पवर्ग, और इसके अलावा पंचमा अक्षर, प्रत्येक वर्ण का पंचमा अक्षर जैसे अंग, य, न न तथा म, ये हमारे अनुस्वर वर्ण के उदाहरण होते हैं, ठीक है। इसके उदाहरण लेते हैं जैसे कि चंचल, अंक, रंग, पंख, गंगा आदि शब्द हैं जो कि हमारा अनुस्वर का उदाहरण है, ठीक है। अब आते हैं अनुस्वर वर्ण हो गया, अब आते हैं नासिका वर्ण क्या होता है, अनुनासिका वर्ण, ठीक है। चलिए इसका परिभाषा है, जब वर्ण का उच्चारण नासिका तथा मुख दोनों से समान रूप से हो तो तब उसे नासिका वर्ण कहते हैं। अर्थात इसमें क्या होता है कि थोड़ा सा वर्ण में है ना कठोरता होती है, उसमें न कोमलता थी, इसमें कठोरता का भाव होता है, ठीक है। तो ये इसके उदाहरण में हम लेते हैं, जैसे में पाँच, कांच, आँख आदि, ये हमारे अनुनासिक वर्ण के उदाहरण हुए, ठीक है ना। चलिए अब हमारा अगला प्रश्न होगा व्यंजन किसे कहते हैं, ठीक है। व्यंजन, तो व्यंजन सबसे पहले <clears throat> और ये कितने प्रकार के होते हैं, चलिए तो इसका परिभाषा इस तरह से हम दे सकते हैं, जिन वर्णों का उच्चारण स्वर्ण की सहायता से होता हो उन्हें व्यंजन कहते हैं। जैसे कि आप जानते हैं व्यंजन, समझते हैं एक से ज़्यादा हलवा पूरी मिला देते हैं तो वो क्या व्यंजन तैयार होता है। ठीक उसी तरह से इन वर्ण में है दो या दो से अधिक वर्णों का आपस में मेल होता है, तो ये हमारे व्यंजन वर्ण होते हैं। इसकी संख्या तैंतीस होते हैं। कितनी होती है? तैंतीस। चलिए अब हम व्यंजन के प्रकार के बारे में देखेंगे। व्यंजन के तीन प्रकार होते हैं। कितने प्रकार हैं? तीन। नंबर फर्स्ट स्पर्श व्यंजन, दूसरा अंतस्थ व्यंजन और तीसरा ऊष्म व्यंजन। अब हम समझते हैं ये हमारा स्पर्श व्यंजन कौन कौन से हैं। स्पर्श व्यंजन इनकी संख्या पच्चीस होती है। स्पर्श व्यंजन की संख्या कितनी है? पच्चीस। ये स्पर्श जो व्यंजन है ये हमारे प्रत्येक वर्ग का प्रथम वर्ण के नाम पर इसका नामांकन किया जाता है। जैसे कि हम लेते हैं पहले कवर्ग वर्ग, कवर्ग है ना, कवर्ग। तो कवर्ग का पहला ग्रुप क्या है? क, इसलिए इसका नाम रखा गया है कवर्ग समूह, ठीक है। फिर क्या है? चवर्ग, अर्थात च सम, च वर्ग का पूरा। फिर टवर्ग, ट वर्ग का पूरा समूह, तवर्ग, तो वर्ग का पूरा समूह, है ना। फिर पवर्ग, अर्थात ये हमारे वर्ग के प्रथम अक्षर से इसका नामांकन हुआ, ठीक है। अगर हम बोलते हैं कवर्ग यानी कि क ख ग घ पूरा ले लेंगे, चवर्ग बोलते हैं तो च छ ज झ पूरा ले लेंगे, टवर्ग बोलते हैं तो ट ठ ड ढ न ये पूरा लेंगे, ठीक है। उसी तरह से त थ बोलते हैं तो त थ द ध न ये पूरा ले लेंगे। फिर बोलते हैं पवर्ग तो प फ ब भ म, इस तरह से पाँच पाँच का वर्ग है। इस तरह से कुल वर्गों के पच्चीस पच्चीस हो जाते हैं, ठीक है। ये हमारे स्पर्श व्यंजन हो गए, ठीक है। चलिए अब आते हैं अंतस्थ व्यंजन की ओर। अंतस्थ व्यंजन क्या होता है? अंतस्थ व्यंजन और इसका अर्थ, चलिए तो अंतस्थ व्यंजन मध्य या बीच में स्थित होता है। ये क्या होता है? मध्य या बीच में। अंतस्थ व्यंजन की परिभाषा हम कर सकते हैं इस तरह से कि अंतस्थ व्यंजन वे व्यंजन होते हैं जिनके उच्चारण में नाद की वायु की आवश्यकता होती है, अंदर से निकलता है। ये जब हम बोलते हैं इसमें चार वर्ण आते हैं, कौन कौन से? य, र, ल और वो, है ना। ये चार हैं हमारे अंतर्थ वर्ण। जब हम बोलते हैं य तो हमारा य के लिए पूरा अंदर से वायु बाहर की ओर निकालना पड़ेगा, ठीक है, इसलिए इसका अंतर्थ नाम रखिए, अंदर से बाहर आता है वायु, ठीक है ना। य र ल वो, ये हमारे अंतर्थ वर्ण है। आपके एग्जाम पूछा जाता है इनमें से कौन सा अंतर्थ वर्ण नहीं है, ठीक है। तो इसमें से देख लीजिएगा चार के अलावा जो शेष होंगे वो नहीं होंगे, ये चार हमारे हैं य र ल वो, ये हमारे अंतर्थ व्यंजन है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है हमारा उष्ण व्यंजन। उष्ण व्यंजन क्या होता है? चलिए उष्ण का नाम से ही पता चला, उष्ण मतलब गर्म है ना, उष्ण का अर्थ होता है गर्म या हीट, ठीक है। चलिए तो उष्ण व्यंजन क्या आता है? उष्ण वे व्यंजन होते हैं जिनके उच्चारण के समय में वायु मुख से रगड़ कर, है ना, रगड़ कर गर्म होती है और फिर मुख से बाहर निकलती है, उन्हें हम उष्ण व्यंजन के नाम से जाने जाते हैं, ठीक है। इनकी भी संख्या कितनी है? चार है। ये हमारे हैं तालम सो, मूर्धन सो, दंत सो और ह, ठीक है। ये हमारे कौन सा व्यंजन हो गया? उष्ण व्यंजन हो गया, ठीक है। कैसे है तो देखिए आप उच्चारण ट्राई कीजिए भाई। हम बोलते हैं तालम श, स, स बोलते हैं, देखिए गर्म वायु मुंह से निकलती है। फिर बोलते हैं मुदन स, है ना, ह, तो ये सब क्या है? गर्म वायु मुंह से इस वर्ण के उच्चारण निश्चित रूप से निकलना ही है, अर्थात ये हमारे हैं उष्ण व्यंजन, ठीक है। तो आपने समझ गया होगा। चलिए आगे चलते हैं। संयुक्त व्यंजन क्या होता है? संयुक्त व्यंजन, संयुक्त व्यंजन देखिए ये हमारे, ये संयुक्त व्यंजन ये हमारे वर्ण की, वर्ण के क्रम में है, लेकिन थोड़ा सा ये हट के संयुक्त व्यंजन है। संयुक्त व्यंजन क्यों है इसको बताते हैं भाई। देखिए संयुक्त व्यंजन जो होता है ये स्वर्ण वन मिनट वन मिनट। संयुक्त व्यंजन क्या होता है? हिन्दी वर्णमाला में इनकी संख्या विचार होती है, ठीक है। और ये होता क्या है, दो व्यंजनों के मेल से बने वर्ण को संयुक्त व्यंजन कहते हैं। इसमें क्या होता है, दो वर्ण, दो वर्ण आपस में मिलने से संयुक्त वर्ण का निर्माण होता है। उदाहरण में जैसे लिखते हैं, जैसे हम लिखते हैं अक्षों, अक्षों को जब हम खंडन करेंगे तो इसका होगा क हलंत मूर्धन स बराबर अक्ष होगा, ठीक है, लाइन करते हैं। फिर है अक्षों त्र, त्र को अगर हम खंडन करेंगे तो त हलंत धन र, ये हो गया हमारा तर। इस तरह से दो वर्ण का मेल हुआ है। फिर हम बोलते हैं ज्ञ, तो ज हलंत धन प्लस य, है ना, ये हमारा है ज्ञ, ज्ञ का खंडन करने पर दो वर्ण, ठीक है। फिर आते हैं स्र, तालम स हलंत धन र, देखो धन बोलो या जोर बोलो, कहने का मतलब हिंदी में इसको धन बोलते हैं, ठीक है ना। तो इस तरह से हमारा स्र का निर्माण हो गया। चलिए आपने देखा संयुक्त व्यंजन वर्ण। अब आते हैं हम प्राण वायु के आधार पर व्यंजन के प्रकार के बारे में जानते हैं, ठीक है। जो हमारे प्राण वायु की है उसमें कितने मतलब कितना अधिक बल लगता है बोलने के क्रम में, इससे स्पष्ट हो जाएगा। इनके आधार पर, अर्थात प्राण वायु के आधार पर है ना, वर्ण के जो है वो दो भागों में विभाग किया गया है। कितने भागों में विभक्त किया गया है? दो भागों में। वो पहले हैं अल्प प्राण और दूसरा होते हैं महाप्राण, ठीक है ना। चलिए यहाँ से भी प्रश्न पूछे जाते हैं कि इनमें से कौन से अल्प प्राण होते हैं, इनमें से कौन महाप्राण है, तो आपको जानकारी होना अत्यंत ही सब एग्जाम से यहाँ से पूछे जाते हैं क्वेश्चन। चलिए तो सबसे पहले अल्प प्राण क्या होता है? अल्प वायु का प्रयोग होता है ना, इनके उच्चारण में जो श्वसन वायु है उसकी कम मात्रा का प्रयोग किया जाता है, उसे अल्प प्राण कहते हैं, ठीक है। इनकी संख्या कुल उन्नीस होते हैं, ठीक है। वो कौन कौन से हैं चलिए देखते हैं। चलिए पहले हुआ हर वर्ग का, इनके प्रत्येक वर्ग का पहला, इसको अंडरलाइन कर देते हैं, पहला वर्ण पूरा, पहला कौन है जिससे क ख का पूरा, ठीक है, पहला क वर्ग, च वर्ग, ठ वर्ग है ना, ये सब पहला समूह आ गया हमारा। चलिए दूसरा आते हैं, दूसरा फिर तीसरा लेंगे, क्या लेंगे तीसरा, पहला तीसरा, तीसरा माँ का गो गो आ जाएगा। फिर पांचवा लेंगे, यानी कि अंग य न म, ये सब हमारा हो गया, ठीक है। और उसके अलावा अंतस्थ व्यंजन यानी कि य र ल व, ये हमारे चार इसी हैं। इस तरह से कुल हो गई हमारे वर्णों की संख्या पाँच तिया पंद्रह और चार उन्नीस, ये हमारे अल्पप्राण की संख्या उन्नीस हो गई, ठीक है। चलिए अब आते हैं महाप्राण। दूसरा महाप्राण क्या होते हैं? महाप्राण जिन व्यंजन के उच्चारण में श्वासन वायु की मा, जो मात्रा होती है वो अल्प प्राण की तुलना में अधिक लगती है, है ना, इसलिए इसे हम कहते हैं महाप्राण, ठीक है ना, महाप्राण अधिक, ठीक है। चलिए इसमें कौन कौन से वर्ण आते हैं? इसमें आते हैं प्रत्येक वर्ग का दूसरा, तथा चौथा वर्ण और इसके अतिरिक्त ऊष्मा व्यंजन इसमें आपको सम्मिलित हो जाएंगे, ठीक है। कौन कौन सा? दूसरा, चौथा और उष्णा। चलिए, इनकी इसकी संख्या कितनी हो जाएगी आपकी इसमें? ये पाँच दूना दस और प्लस ये चार चौदह है ना, उष्मा व्यंजन का चार गो, इससे चौदह आपका हो गया महाप्राण वर्णों की संख्या, ठीक है। पढ़ते हैं एक टॉपिक है घोष और अघोष वर्ण, ठीक है। घोष और क्या होता है इसके बारे में थोड़ा सा जानकारी लेते हैं। देखिए, जितने भी व्यंजन, जितने भी वर्ण हैं, संपूर्ण स्वर्ण और व्यंजन वर्ण है ना, इन सभी को स्वर्ण तंत्रिका में कंपन के आधार पर, है ना, कंपन के आधार पर दो भाटों में, भागों में बांटा गया है, जिसे हम घोष वर्ण और अघोष वर्ण के नाम से जाने जाते हैं, ठीक है ना। जैसे स्पष्ट है कि क्या बोले थे, स्वर्ण तंत्रिका में कंपन के आधार पर, कंपन जिसमें जैसा होगा उसके आधार पर, अर्थात कंपन जिसमें हो, कंपन जिस वर्ण में, जिस वर्ण के उच्चारण में कंपन लगेगा वो हमारा सघोष कहलाएगा, जिसमें कंपन नहीं होगा वो हमारा अघोष कहलाएगा, ठीक है ना। इसके हम उदाहरण से स्पष्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो हम पहले लेते हैं अघोष वर्ण बारे में, ठीक है। अघोष वर्ण क्या होते हैं, चलिए, जिन वर्णों के उच्चारण में स्वर्ण तंत्रिका में कंपन नहीं होता है, कंपन नहीं होता है, उन्हें हम क्या कहेंगे? अघोष वर्ण। और होता है तो सघोष वर्ण, ठीक है ना। चलिए, तो इसमें क्या है, अघोष में कंपन नहीं होता, ठीक ना। इसके उदाहरण इस कुछ इस प्रकार के हैं, जैसे में क्या, प्रत्येक वर्ग का प्रथम और द्वितीय वर्ण कौन सा होगा, प्रथम और द्वितीय, और इसके अलावा आपको तालम स्व में तीन गो वर्ण हो, जो कि तालम स्व, मूर्धन स्व और दंत स्व, ये तीन वर्ण है, ठीक है। ये तीन वर्ण हैं जो आपके अघोष वर्ण में आते हैं। कौन कौन सा वर्ण? पहला हो गया प्रथम वर्ग, दूसरा वर्ग और तालम स्व, मूर्धन स्व, दंत स्व, ये आपके हैं। यानी कि कहा जाए तो क्या, इसमें हो जाएगा आपका पांच प्रथम वर्ण, फिर पांच दूसरे वर्ण, पाँच पाँच दस और तीन हो गया उष्मा वर्ण, इस तरह दस तीन तेरह, ये हो गए आपका अघोष वर्ण की संख्या कुल तेरह हो गए। कितने हो गए? तेरह, ठीक है। चलिए अब हम आते हैं सघोष वर्ण की ओर, ठीक है। सघोष वर्ण क्या होते हैं? सघोष वर्ण बोलिए या घोष वर्ण के लिए एक ही बात होता है, ठीक है। चलिए, इसका परिभाषा उसी प्रकार है, जिन वर्णों के उच्चारण में स्वतंत्रता में कंपन होता है, स्पष्ट हमने वहां बोला था क्या, कंपन नहीं होता है, ठीक है, नहीं होता है तो क्या, जब कंपन नहीं होगा तो अघोष हो जाएगा, जब कंपन होगा तो सघोष हो जाएगा, ठीक है, स्पष्ट है। तो उन्हें हम क्या कहेंगे, सघोष वर्ण कहेंगे, सघोष वर्ण या घोष वर्ण एक ही बात हुआ। चलिए, इसमें कौन कौन से वर्ण आते हैं इसको हम देखते हैं। इसमें आपके आ जाएंगे सभी स्वर्ण वर्ण आ जाएंगे, जितने भी स्वर्ण हैं, ग्यारह स्वर्ण है ना, वो सभी आ जाएंगे। इसके अलावा प्रत्येक वर्ग का तीसरा, हम उसमें क्या किए थे, पहला दूसरा लिए थे तो पहला दूसरा यहाँ छोड़ देंगे, बाकी सभी जो वर्ण है पहला, पहला को छोड़ देना है, दूसरा को छोड़ देना है, क्या लेना है, तीसरा लेना है, तीसरा लेना है, चतुर्थ लेना है, पंचम वर्ग लेना है, ठीक है। और इसके अलावा अंतस्थ वर्ण में आपको यो रो लो वो, ठीक है ना, और इनके अलावा ह भी है जो कि आपके सघोष वर्ण के अंतर्गत आते हैं, ठीक ना। और इसकी संख्या की बात हम करें तो आप देख लीजिए, इसकी संख्या आपको जैसे क्या तृतीय वर्ण बोले थे, पहले तो हम बोले थे स्वर्ण वर्ण की संख्या, स्वर्ण वर्ण की संख्या क्या हो गया, ठीक है। इसके बाद फिर बोले थे तीसरा वर्ण यानी कि पूरा क ख वाला समूह है ना, फिर तीसरा का, फिर चौथा वर्ग, ठीक है, फिर पांचवा वर्ग, फिर यूरोपो का चार गो यूरोलोवो, ठीक ना, और उष्मा में सिर्फ ह आएगा, सिर्फ ह, ठीक है। आपने देखा व्यंजन अल्पप्राण और महाप्राण। अब आते हैं हम व्यंजन की ओर, ठीक है। व्यंजन इस प्रकार से आपका जो ढांचा बनता है कुछ इस तरह का बनता है, पच्चीस गो स्पर्श वर्ण की संख्या, फिर चार गो अंतस्थ वर्ण की संख्या, फिर चार गो उष्ण वर्ण की संख्या, ठीक, और इस तरह से कुल व्यंजन वर्ण जुटकर हो जाते हैं तैंतीस, ठीक। उच्चारण के आधार पर सभी वर्गों को वर्गीकृत किया गया है ना, जो कुछ इस प्रकार के हैं। जैसे पहले होते हैं कंठस्थ वर्ण, ठीक है। आप जानते हैं कभी यहाँ से क्वेश्चन प्रश्न कर दिए जाते हैं कि सभी वर्णों के कुछ उच्चारण स्थान कितने हैं, तो मुख्यतः उच्चारण के स्थान छह होते हैं, ठीक है। जो है हमारे पहले कंठ, तालु, मूर्धा, फिर दंत, ओष्ठ और नासिका, ये छह मूल स्थान है, ठीक है। अब इसको हम समझते हैं बारी बारी से। कंठस्थ वर्ण क्या होता है? कंठस्थ वर्ण जिनका उच्चारण कंठ से हो, कहाँ से हो? कंठ से हो, वे कंठस्थ वर्ण कहते हैं, ठीक है। उसके प्रथम वर्ग से उसका नामांकन किया गया कंठस्थ वर्ण। इसमें आप क्या आ जाते हैं, जैसे मैं पहले तो पूरा हो जाएगा कवर्ग समूह, है ना, क ख ग घ अंग, इसके अलावा अ आ और ह, ये, और इसके अलावा विसर्ग भी है, है ना। तो याद रखना आपको कंठस्थ समूह में कौन कौन सा कवर्ग समूह पूरा, अ आ ह और विसर्ग, ठीक है। चलिए अब आते हैं दूसरा तालव्य वर्ण, ठीक है। तालव्य वर्ण क्या होता है? जिसका उच्चारण तालु से हो, कहाँ से हो? तालु से हो, वे तालव्य वर्ण कहलाते हैं, ठीक है ना। तालु वर्ण में आ जाएंगे आपको, जैसे मैं पहले तो तालु पूरा समूह लेंगे तालव्य वर्ण, उसके अलावा हर्षई, दीर्घई और यो, इनके अतिरिक्त तालम सौ भी लेते हैं, ठीक है। ऐसे तालम सौ तालु से, ठीक है ना, पता नहीं स्पष्ट है। तो यह हो गया तालव्य वर्ण आपका, ठीक है। फिर आते हैं मूर्धन्य वर्ण, क्या है? मूर्धन्य वर्ण या मूर्धा वर्ण, ठीक है, इसी को बोलते हैं। इसमें क्या आता है? जिसका उच्चारण मूर्धा से हो, अर्थात स्पष्ट है, जिसका उच्चारण मूर्धा से हो, ठीक है। तो मूर्धा क्या होता है? मूर्धा पहले समझना भी जरूरी है। देखिए मूर्धा कहाँ कहते हैं, जिसको हम बोलते हैं प्लेट, इंग्लिश है ना प्लेट, ठीक जी की ऊपरी वाली भाग, वो हमारे मूर्धा कहलाता है, ठीक है। ये हमारा ऊपर में होता है मूर्धा, उसके नीचे होते हैं तालु, और ठीक उसके नीचे होते हैं कंठ, है ना। कंठ मैंने बोला था, कंठस्थ में आपका क आएगा, जैसे बोलते हैं क क का, जैसे बोलते हैं क ख, तो देखिए पूरा कंठ खोलना पड़ता है, कंठ पूरा खोलेंगे तब पूरा आवाज़ निकलेगा मुँह से, क ख। आपको है बिना कंठ दबाए हुए आप निकाल लीजिए क, तब हो जाएंगे, हो नहीं सकता। क ख ग घ अंग, यानी कि आपको पूरा कंठ खोलना पड़ रहा है तब ये वर्ण निकलती है, ठीक है। उसी तरह से ह, देखिए पूरा खोलना पड़ रहा है, ठीक है। और भी है विसर्ग बोला लीजिए, अतः परतः, देख रहे हैं ना, ये समय क्या है, कंठस्थ वर्ण है। फिर क्या था, तालव्य बोले ना, तालव्य में क्या था, तालव्य में बोले थे कि जिसका तालु से हो, तालु किसको कहते हैं, तालु जो वर्ण होते हैं वो दांत और मूर्धा के बीच वाला स्थान को तालु कहा जाता है। दांत, हमारे जो दांत है वो और ऊपर जो मूर्धा है उनके बीच वाला स्थान को तालु कहते हैं, ठीक है। ये हमारा तालु हो गया। चलिए तालु वर्ण में आ गया कौन कौन सा वर्ण हमने जाना, पूरा तालव्य समूह, तालव्य वर्ण में ताल इनकी जाएगा चवर्ग समूह पूरा आएगा, च छ ज झ और य, उसके अलावा हर से इधर गई, और फिर यो और तालम सो, इस दोनों को भी तालम सो खैर पता चले कि तालम सो इनकी तालु से हुआ, ठीक है। चलिए तीसरा बात है मूर्धन्य वर्ण, मूर्धन्य वर्ण या मूर्धा वर्ण इसी का नाम है, ठीक है। चलिए ये क्या होता है, मूर्धा वर्ण स्पष्ट है, जिसका उच्चारण कहाँ से हो, मुर्दा से हो भाई, मुर्दा वर्ण कहलाएगा। और क्या मुर्दा वर्ण में क्या होता है भाई, मुर्दा आप जानते हैं कि जी की ठीक ऊपर वाली भाग है ना, जहाँ हमारा जी उसको ऊपर, आप कभी खाए हैं वो डलडा का सामान कभी, वो देखें वो डलडा खाते तो ऊपर सड़ जाता है एकदम फ्रंट ठीक ब्रह्मांड ऊपर, वो हमारा है मुर्दा। मुर्दा को लीजिए, ये हमारा मुर्दा वर्ण, ठीक है, सबसे ऊपर में होता है मुर्दा, ठीक ना। चलिए ये है मुर्दा, और इसके उदाहरण है, जैसे मैं मुर्दा का उदाहरण कौन सा वर्ण हुआ, टवर्ग समूह हो जाएगा। टवर्ग में जैसे बोलते हैं, देखिए ट ट ट बोले जी, देखिए कहाँ से हैं आप, अपने ठीक जी के ऊपर जो मुर्दा होता है ना वहां पर हम सकते हैं मुर्दा वर्ण, ट ठ ड ड है ना, अंगा, ये सारे हमारे कौन सा वर्ण है, मुर्दा वर्ण है। और इसके अतिरिक्त री, री और रो और मूर्धन स्व, ये भी हमारे कौन है, मुर्दा वर्ण में आते हैं, मूर्धन्य वर्ण है, ठीक है। तो इस तरह से हमारे मूर्धन्य वर्ण होंगे। अब आते हैं दंतस्थ वर्ण में, ठीक है। दंतस्थ वर्ण क्या होता है, जिनका उच्चारण दांत से हो, कहाँ से हो, दांत से हो, है ना, स्पष्ट है, दांत से दंतस्थ वर्ण, ठीक है ना। तो वे हैं दंतस्थ वर्ण। जैसे मैं देखते हैं क्या तवर्ग समूह का पूरा, तवर्ग में है ना त, देखिए स्पष्ट है, आप देखिए उस वर्ण को उच्चारण में त तो का पूर्ण लेते हैं कोई भी, तो तो वर्ण का कोई भी वो लेते हैं, जैसे बोलते हैं त, देखिए आपका जो जी है वो दांत पर आकर सटता है, त थ द ध न, यानी कि आपका ये जी जो है, जी आपका दांत पर आना ही आना है, तब ये इसलिए इसका नाम रखेगा दंतस्थ वर्ण, ठीक है। ये हमारा कौन सा वर्ण है, दंतस्थ वर्ण। तो तवर्ग वर्ग पूरा हो जाएगा, इसके अलावा लौ हो जाएगा और फिर दंत हो जाएगा, ठीक है। चलिए तो ये हमारा हो गया दंतस्थ वर्ण, ठीक है ना। और फिर आते हैं ओट, ओष्ठ्य वर्ण, ओष्ठ्य वर्ण बोलो या ओट वर्ण बोलो, इसी के नाम से जानते हैं, ठीक है ना। चलिए ये क्या होता है, इनका स्पष्ट है, जिसका उच्चारण कहाँ से हो, ओट से हो, ओट से हो, वो कहलाएंगे ओष्ठ्य वर्ण या ओट वर्ण, ठीक है। इसमें आपको आ जाएंगे पवर्ग समूह पूरा, प पवर्ग जिसमें प फ ब व जो भी है प वर्ग का समूह उसमें सभी आ जाएंगे, ठीक है। इसके अतिरिक्त आपको हर्षऊ दुर्गाऊ ये भी शामिल हो जाएंगे, ठीक है। ये हमारे हो गए कौन सा वर्ण, ओष्ठ वर्ण। देख लेना आप जैसे बोलते हैं प प, देखिए एक ओट दूसरे ओट से सटता है तब ये वर्ण का उच्चारण होता है, प फ ब भ, है ना। या फिर लेते हैं हर्ष उ दुर्गा उ, यानी कि आपको ओट सटाना ही अत्यंत है, आवश्यक है, तभी आप उस वर्ण का उच्चारण कर पाते हैं। तो ये हमारा है ओष्ठ वर्ण, ठीक है।